हेलो फ्रेंड्स वेलकम वर रूटुटुट चनल दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है आज हम करने जा रहे हैं मैं डिस्कृप्शन में PC मीडिया का कॉंटाक नंबर दे दूंगा अंड दोस्तों अगर आपको डिटेल में इनके स्पैसिफिकेशन के बारे में जानना होगा तो तो मैंने डूनों मॉडल्स की अंबॉक्सिंग वीडियो दे रिखिया हैं मैं डिस्कृप्शन में डॉनों भी दे दूंगा आप देख लेजेगा वक्त जादा ना गवात हो है अपने बेटल ग्राउंड को स्टार्ड करते हैं सो लेट्स बिगेंग तो देख लिजे दोस्तों अपने से लेख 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 ले झाल झाल देद आख लोग कि लुड़्स और तर तरह जोर्ढ पिल्सवर तरह जोर्ड आ कि आखगएु हड्स रणड दी भी मार ये खोट जिगरियां पेयू आर चुट जगरियां पेयू राव पूर पूर राव फूर पूर पूर खर्रण। तो दोस्तों कैसी लगी आपको दोनों स्पीकर्स की साउंड कॉलिटी बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में अब दोस्तों मैं अपना लाइव एक्स्पीरियंस तू भी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ जैसा कि मैंने दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे बोला था अगर आप सोनी एसरेस एक्सपी 10 को यूज कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि यार आप अपग्रेड करें एक्सपी 12 पे तो आप ये वीडियो को पूरे एंड तक देखेगा तब आपको मैं पूरा आपको अपग्रेड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आपके पास XB10 है तो आप अपग्रेड मत करिएगा क्यूंकि अतना ज़्यादा चेंज केंज हमें नहीं मिला है क्यूंकि ऑवरॉल जो कालीटермा को purchase कर सकते हैं बट अगर आप XB10 के बाद सोच रहें कि XB12 को purchase करिए तब मेरे हिसाब से कोई best option नहीं रहेगा और दोस्तो दोनों के specification भी हमें same मिल जाते हैं मतलब यार ज्यादा change हमें नहीं मिलता है दोनों में 16 hours 16 hours का play time मिल जाता है तो यहां पे बैटरी में भी improvement नहीं करा है तो मेरे हिसाब से यार दोस्तो मनलब XB10E आपके लिए अभी मनलब अगर आपके आप यूज कर रहे हैं तो आपके लिए अभी वही best है तो दोस्तो कैसा लगा आपको Bluetooth Speakers पे battleground मतलब यार दोस्तो हमारा यह first attempt था अगर आपको इस तरीके से Bluetooth Speakers में भी comparison देखना है तो जरूर से बताईएगा मैं future में आपके लिए लेकर आते रहूँगा आपके लिए बहुत हाड़ वर्क करा है अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए अगर आप हमें first time देख रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को भी subscribe कर दिजे साथ में bell icon को प्रेस करिए ताकि नए ने वीडियो की notification आपको मिल सकें अग अगर दोस्तों आपने अभी तक हमें Instagram पर follow नहीं करा है तो जल्दी से हमें Instagram पर भी follow कर लेजिए मैं description में Instagram के ID का link दे दूँगा सो मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए goodbye